हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड आदाब। मैं हूं आपका दोस्त Raja Awasthi और आज मैं आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर के आया हूं। दोस्तों, कई बार आप देखिएगा कि जब हम wedding photography का ऑर्डर लेते हैं, जब हम कस्टमर से बात हमारी होती है तो वो कस्टमर बोलता है कि भैया मुझे अनलिमिटेड फ़ोटोज़ चाहिए, या फिर हम बोलते हैं कि भाई हम आपके लिए अनलिमिटेड फ़ोटोज़ क्लिक करके देंगे। और जब बात आती है एल्बम मेकिंग की, या जब हम एल्बम बनाते हैं, उस समय सबसे मेन मुद्दा होता है कि कितनी फ़ोटोज़ सिलेक्शन की जाए। और उस समय में जब क्लाइंट बैठता है और 3000 फ़ोटो में से सिर्फ 200 फ़ोटो जब वो सेलेक्ट करके देता है, तब एक wedding photographer की क्या स्थिति रहती है, ये आप भी अच्छे से जानते हैं और मैं भी अच्छे से जानता हूँ। तो आइए बात करते हैं इसी टॉपिक पे और समझते हैं कि इसका सलूशन क्या है। तो दोस्तों, video स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बोलना चाहूँगा कि school.rajaawasthi.com जो कि हमारी एक ऑनलाइन लर्निंग वेबसाइट है, वहाँ पे हमारे ऑलरेडी पाँच कोर्सेज रनिंग में हैं और रिसेंट में प्री wedding cinematography का एक बहुत ही खूबसूरत सा कोर्स वहाँ पे आ रहा है। और साथ ही साथ एक और अनाउंसमेंट है, बहुत जल्द दो ऐसे प्लेटफॉर्म आने वाले हैं, दो ऐसे प्लेटफॉर्म के बारे में आपको पता चलने वाले, पता चलने वाला है जहाँ पर आप मुझे देख पाएंगे on the mobile, on the your laptop and everything. और ये मुझे अनाउंसमेंट करना था। अब हम बात करते हैं हमारे मेन टॉपिक के ऊपर। तो दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपसे बताना चाहूँगा कि कई बार ये कंडीशन आता है कि भैया जब हम फोटोग्राफर से बात होती है क्लाइंट की, और क्लाइंट हमसे बोलता है कि भैया तीन दिनों का मेरा काम है, तीन दिनों में मुझे आप फोटोग्राफी करके दे दीजिए, एल्बम बना के दे दीजिए। तो आप याद रखें, पहला चीज़, पहली बात कि आपको अलग-अलग कंडीशन से आपको ऑर्डर लेने चाहिए। कंडीशन नंबर एक, आप उनसे पूछें कि भैया आपको या सर आपको किस तरीके से शूट करवाना है। अगर आप अनलिमिटेड फ़ोटोज़ चाहते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, अगर आप अनलिमिटेड फ़ोटोज़ चाहते हैं तो ये चार्जेस लगेंगे। चार्जेस आपको डिसाइड करना है, वो मैं नहीं बता सकता। दूसरा चीज़, अगर आप चाहते हैं कि लिमिटेड फ़ोटोज़ हों और ये एक एल्बम हो या दो एल्बम हो, तो आपको फिर ज़्यादा फ़ोटोज़ नहीं क्लिक करने चाहिए। कई बार क्या होता है, हमें ये लगता है कि यार हम, हमने 40 शीट की बात की है और 40 शीट का एल्बम तो हमको देना ही देना है। 40 शीट में सपोज हम मान लेते हैं कि 250 फ़ोटो होंगे, 250 से 300 फ़ोटो होंगे, और उस 300 फ़ोटो के बाद हमारा क्लाइंट, हम, हम ये सोचते हैं कि हम 5000 फ़ोटो क्लिक कर लें, 4000 कर लें, मैक्सिमम फ़ोटोज़ क्लिक कर लें, और उसके बाद हमारा क्लाइंट हमें फ़ोटो सेलेक्ट करके जब देगा तो डेफिनेटली 300 के बदले 700 फ़ोटो हो जाएंगे और मैक्सिमम टाइम ऐसा होता भी है। लेकिन आज के टाइम में बहुत सारी जगह ऐसा हो रहा है, जैसे मेरे साथ भी ये बात हुई है, मैंने एक Wedding में खींचे तकरीबन 3500 फ़ोटो और मैंने क्लाइंट को टारगेट दिया था कि भैया आपको 200 फ़ोटो का सिलेक्शन करना है, 200 के बाद अगर आप फ़ोटोज़ एक्स्ट्रा सेलेक्ट करोगे तो आपको चार्जेस एक्स्ट्रा हो जाएंगे, ठीक है। तो जैसा कि सारे लोग बोलते हैं। अब यहाँ पे मेरे साथ एक बड़ी असामान्य सी घटना हुई कि क्लाइंट ने एग्जैक्ट 200 फोटो सेलेक्ट कर दिए। ऐसा मेरे साथ एक बार नहीं, कम से कम 5-6 बार हो चुका है। उसके बाद मैंने डिसाइड किया कि नहीं, अब मैं इस तरीके से काम नहीं करूंगा, अब मैं काम ऐसा करूंगा कि अगर मैं कोई टारगेटेड फ़ोटोज़ देता हूं तो मैं लिमिटेड फ़ोटोज़ क्लिक करूंगा। तो अब अगर मैं क्लाइंट को बोलता हूं कि मैं आपकी Wedding में 40 शीट का एल्बम बना के दूंगा, उसमें तकरीबन 200 से 300 फ़ोटो इंक्लूड होंगे, तो मैं मैक्सिमम में 1000 फ़ोटो क्लिक करता हूं या करवाता हूं, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि अगर आप ज़्यादा फ़ोटो क्लिक करवाते हैं तो भी आपका हेडेक है, आपको सारे फ़ोटो करेक्शन करने हैं। अगर आप कम फोटो, कम फोटो तो खैर होता ही नहीं आज के डेट में, कम फोटो क्लिक नहीं होते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा फोटोज़ क्लिक करवाते हैं तो स्टोरेज का इशू आता है, बहुत ज़्यादा फ़ोटोज़ क्लिक करवाते हैं तो भी आपका जो स्टोरेज के अलावा, फिर एडिटिंग के अलावा, फिर एक तरीके से वो हेडेक होता ही होता है। तो अगर आप इस तरीके से बात करें कि भैया अगर आप अनलिमिटेड फ़ोटोज़ क्लिक कराएंगे तो मैं एल्बम के चार्जेस उसमें इंक्लूड नहीं करूंगा। सपोज़ 3 दिन की Wedding है या 2 दिन की Wedding है, अब 2 दिन की Wedding में अगर मुझे कोई क्लाइंट बोलता है कि यार 2 दिन का मेरे यहाँ Wedding है और आपको फ़ोटोज़ क्लिक करके देना है, और अगर मैं बात करता हूँ कि मैं आपके यहाँ फ़ोटो क्लिक करके दूंगा और साथ में एक एल्बम भी दूंगा, तो एल्बम का चार्जेस अलग लूँगा और फ़ोटो क्लिकिंग के चार्जेस अलग लूँगा। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो अगर मैं सिर्फ फ़ोटो क्लिकिंग के चार्जेस लेता हूँ, सपोज़ मैंने बोला कि भैया एक फोटोग्राफर आएगा 2 दिन के लिए और मैं आपसे तीस हज़ार रुपये चार्ज करूँगा और एल्बम का दस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा चार्ज करूँगा, ठीक है। तो हो सकता है कि आपका क्लाइंट बोले ये फिक्स रेशियो नहीं है, हर किसी का अपना अपना स्टाइल है। हो सकता है कि आप 2 दिन का दस हज़ार में काम कर लें, हो सकता है कि आप 2 दिन का छः हज़ार रुपये चार्ज लें कि भाई मैं छः हज़ार रुपये फ़ोटो शूट करने का चार्ज लूँगा और दस हज़ार रुपये एल्बम का चार्ज लूँगा। अब आपके साथ बेनिफिट ये होगा कि अगर आप इस तरीके से काम करेंगे तो जब आप शूट करके आएंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि एज अ फ्रीलांसर आपने एक जगह काम किया, अपने लिए ही आपने फ्रीलांसिंग का काम किया है। और एल्बम के पैसे फिर वो 10 फ़ोटो सेलेक्ट करें, चाहे 100 फ़ोटो सेलेक्ट करें, चाहे वो 500 फ़ोटो सेलेक्ट करें, फिर एल्बम का चार्ज आप अलग कर दीजिए और फोटोग्राफी का चार्ज आप अलग कर दीजिए। अगर इस तरीके से आप काम करते हैं तो डेफिनेटली आपको पैसे भी बचेंगे और आपका जो हेडेक है, जो इरिटेशन है, वो नहीं आएगा। और अगर आपको कस्टमर बोलता है कि नहीं मुझे आप एक साथ ही बता दीजिए, तो फिर आप पहले ही बोलें कि वहाँ पे मैं अनलिमिटेड फ़ोटोज़ नहीं क्लिक करूँगा, मुझे जहाँ ठीक लगता है मैं वहाँ पे फ़ोटो क्लिक करूँगा। और इस तरीके से जब आप फ़ोटो क्लिक करेंगे तो डेफिनेटली आपका वर्क थोड़ा कम होगा। दूसरी चीज़, आपके कैमरे में होता है शटर काउंट, और जब हम बहुत ज़्यादा फ़ोटोज़ क्लिक करते हैं तो डेफिनेटली कैमरे का शटर काउंट भी ज़्यादा होता है और धीरे-धीरे आपके कैमरे का जो सेंसर है वो कमज़ोर होता जाता है और आपका जो कैमरा है वो आप देखिएगा एक साल दो साल के बाद काफ़ी, जो कैमरा है वो काफ़ी कमज़ोर सा हो जाता है। मोस्टली आप देखिएगा ये चीज़ आपके फ्रीलांसर्स के साथ होता है। मैं फ्रीलांसर्स की बात यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि जब फ्रीलांसर्स फोटोग्राफी करने आते हैं तो आप उनको खुद ही बोलते हैं कि भैया आप मैक्सिमम फ़ोटोज़ मुझे क्लिक करके दे दें, कोई भी मूवमेंट छूटना नहीं चाहिए। लेकिन जब क्लाइंट से बात करने वाली बात होती है तो मैंने आपको ये सजेशन दिया है कि आप शूट का चार्जेस अलग लें एंड आप एल्बम के चार्जेस अलग लें, जिससे कभी भी आपको ऐसा फील नहीं होगा कि यार इतना सारा फ़ोटो हमने खींचा और क्लाइंट ने सिर्फ इतने कम फ़ोटो सेलेक्ट किए हैं। तो ये मेरे तरफ से एक छोटा सा सजेशन था। आपको क्या लगता है, आपके हिसाब से क्या होना चाहिए, मुझे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपके साथ ऐसी कोई प्रॉब्लम आई है तो भी मुझे कमेंट करके बताइएगा। आपके पास इस प्रॉब्लम का कोई सल्यूशन है तो भी मुझे कमेंट करके बताइएगा। एक और अनाउंसमेंट मैं आपसे करने जा रहा हूँ। आप में से बहुत सारे लोगों ने मुझे बोला था कि सर हम फोटोग्राफी के पैकेजेस के बारे में हमको बताइए। तो देखिए इस प्लेटफॉर्म पे, इस ओपन प्लेटफॉर्म पे मैं फोटोग्राफी के पैकेजेस कैसे लेते हैं, क्लाइंट डील कैसे करते हैं, इसके ऊपर मुझे लगता है कि ये बोलना पॉसिबल नहीं होगा और ये सही भी नहीं होगा। तो मैं चाहता हूँ कि हम एक बहुत ही बढ़िया फ्री वेबिनार करें, not paid, it's a free webinar, but वहाँ पे लिमिटेड लोग रहें, वो लोग रहें जिनको एक्चुअल में इसकी ज़रूरत है। तो अगर आप ये फ्री वेबिनार ज्वाइन करना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइएगा कि क्या ये वेबिनार हमको करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, और अगर ये वेबिनार हमको करना चाहिए तो कौन से डेट में करना चाहिए, जिसमें मैं आपको बता पाऊंगा कि किस तरीके से हम प्राइसिंग लेते हैं, किस तरीके से हम कस्टमर से बात करते हैं, क्या-क्या अलग-अलग प्राइसिंग में हम क्या-क्या चीज़ देते हैं, कैसे हम कोटेशन बनाते हैं एंड ऑल एंड ऑल। तो अगर आप एक जूम मीटिंग करना चाहते हैं, अगर आप एक वेबिनार करना चाहते हैं मेरे साथ, तो मुझे कमेंट करके बताइएगा एंड बताइएगा कि किस डेट से किस डेट के बीच में ये करना चाहिए। मैं नेक्स्ट वीडियो में भी इसके बारे में बात करूंगा। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो please like, share and comment करना मत भूलिएगा। दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। आज का ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much. Raja Awasthi signing off.